जए श्री महाकाल सभी को और अभी आमेशेर ओलम्पिया चल रहा है इंडिया में हमें से कई लोग यह चीज़े बोलते हैं इनफेक्ट मैं भी पहले बोलता था कि जो इंडियान एथलीट होते हैं मैंस फिजिक, क्लासिक फिजिक, टू ट्वेल या चाहे वो बॉड़ी बीडिंग वाला हो वो जो फॉरन एथलीट होते हैं उनको बीट नहीं कर सकते हैं बट इस सीरिसली इस एथलीट को देखने के बाद मेरा पुरा माइंड सेट है ना चेंज हो गया है बात करता हूँ मैं इस एथलीट की तो ये सर का नाम है राजय हजीत ये साइद साउट से बिलॉंग करते हैं अभी मैं इनके बारे में थोड़ी रिसर्च करूँगा फिर आपको पूरा क्लियरली बता पाऊँगा तो यार इनकी फिजिक आप एक पर देखो मतलब पूरे लाइन अप में इने सबके हालत खराब कर रही है कोई इनके आगे पिछे भी नहीं लग रहा है अगर हम कंपेर करें इनको सिद्धान जायस वाल से बहुत मैचर ये एथलीट है इस लाइन अप के और बहुत इनसे ज इज वाले भी है और मतलब मसल मैचरेटी भी इन में सबसे जादा है पर फिर भी ये भी इनके आगे नहीं लग रहे हैं अगर मैं बात करूं कोर और एप्स की तो फिर वो सिद्धान जायस वाल के सबसे बैस्ट है वन अब दे बैस्ट अभी अगर इन दोनों का कंपेर करें हम सिद्धान जायस वाल और इनका तो इनका जो शोल्डर और वेस्ट रेस्ट रेस्ट है वो सिद्धान जायस वाल से बहुत अच्छा है अब देखो इनका एक बार शोल्डर और वेस्ट का रेस्ट बहुत एक जो मैंस फिजिक का एथलिट होता है ना उसके हिसाब से बहु और बेक उसमें डेप्ट ज्यादा है और अपर बेक में उतना सेपरेशन नहीं दिख रहा है रिजन यह है या हो सकता है कि डेड लिफ्ट का ज्यादा यूज करना और जो अधर मशीन होती है अधर वरक आउट होते हैं अपर बेक से रिलेटेड तो उस चीज को नहीं करना या कुछ और बी चीज़े हो सकती है उस चीज को मैं नहीं बता सकता बट अभी तो पूरे लाइ साथ इनका और सिद्धा अंजाय सुल्सर का तो देखते हैं और अभी तो यह क्लियर कट मुझे सबसे ज्यादा मतलब अभी विनर लग रहे हैं देखते हैं अब आगे क्या होता है तब तक के लिए जैश्यू में आकाल